भाइयों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करूंगा मैच नंबर 36 के बारे में, ठीक है। तो ये मैच है कोलकाता और आरसीबी के बीच। और भाई आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे खिलाड़ियों के नाम बताऊंगा जिनको काफी कम लोगों ने अपनी फैंटेसी टीम में ले रखा है, लेकिन वो सब खिलाड़ी अपनी दमदार परफॉर्मेंस आप सबको चौंका सकते हैं। यानी अगर आपने उन खिलाड़ियों को अपनी फैंटेसी टीम में रखा तो मान लो कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में निश्चित तौर पर आप फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। अब भाई एक बात और ध्यान रखना कि आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ पांच मेगा लीग की टीम शेयर करूंगा और उन टीम के साथ आप आज इस मैच में मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। मैं कह रहा हूं पांच मेगा लीग की टीम दूंगा, आप मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म पांच टीम के साथ कर पाओगे। लेकिन मेरी एक बात से तो आप एग्री करोगे कि फैंटेसी के फील्ड में निश्चित तौर पर आप इस मैच में मेगा लीग में अच्छा कर सकते हो, लेकिन मेगा लीग विन करने के लिए थोड़ा सा आपको अपनी किस्मत का साथ चाहिए। तो मैं यही कह रहा हूं कि पांच मेगा लीग की टीम आपको दूंगा और अगर आपकी किस्मत ने थोड़ा सा आपका साथ दिया तो इन पांच में से कोई एक टीम आज इस मैच में आपको मेगा लीग विन करा सकती है। कैसे क्यों सारी बात बताऊंगा, बस वीडियो को देखते जाओ। अच्छा एक बात और याद रखना, अगर भाई आप फैंटेसी खेल के पैसा विन करना चाहते हैं लेकिन आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सोचना भी मत कि आप फैंटेसी खेल के पैसा विन कर सकते हैं, क्योंकि रिसेंटली जिन भाई लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया ना, आप उन सबसे पूछना, जब से उन लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया है फैंटेसी के फील्ड में पहले के कंपैरिजन का प्रॉफिट इंक्रीज हो गया। तो अगर आप भी फैंटेसी खेल के अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करना चाहते हैं लेकिन आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले जल्दी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो भाई अब मैं आपके साथ पहले बात करूंगा आरसीबी की टीम की। तो भाई देखो आरसीबी की टीम की मैं थोड़ी इज्जत करता हूं विराट की वजह से, अदरवाइज आरसीबी की टीम का जो मैनेजमेंट है वो इतना वाहियात है कि मैंने फ्रेंचाइज क्रिकेट के इतिहास में उनसे वाहियात मैनेजमेंट देखा नहीं है। कैसे क्यों मैं सारी बात आपको बताऊंगा। देखो आरसीबी की टीम के मैनेजमेंट ने क्या करा कि आरसीबी की टीम के खिलाड़ियों के माइंड में सेट कर दिया कि भाई हमारी टीम की गेंदबाजी कमजोर है और कमजोर गेंदबाजी के चलते हम ipl 2024 में मैचेस को विन नहीं कर सकते। यही एक रीजन है कि बैक टू बैक आरसीबी की टीम पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच हार गई। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आरसीबी की टीम इस गेंदबाजी अटैक के साथ ipl 2024 में बहुत सारे मैचेस विन कर सकते हैं। कैसे क्यों ध्यान से देखना। देखो आरसीबी की मैनेजमेंट वाहियात मैंने क्यों कही, क्योंकि भाई आईपीएल के अंदर इंपैक्ट प्लेयर का रूल है। इंपैक्ट प्लेयर का रूल का यूज करके बहुत सारी टीम ipl 2024 में 2023 में आपने देखी होगी कम से कम छह गेंदबाज को खिलाती है। अब आरसीबी की टीम के मैनेजमेंट ने क्या करा कि हैदराबाद की मजबूत बल्लेबाजी लाइनअप के सामने पिछले टी ट्वेंटी मैच में चार गेंदबाजों के साथ गेंदबाजी करने आरसीबी को भेज दिया। पांचवें गेंदबाज का रोल प्ले कर रहा है महिपाल लोमरोड। अब बताओ मजबूत है हैदराबाद की बल्लेबाजी, उनके सामने आप चार गेंदबाजों के साथ टीम को गेंदबाजी करने भेजोगे तो हैदराबाद की टीम आपके सामने 287 रन नहीं मारेगी तो फिर किसके सामने मारेगी। तो सबसे पहले मिस्टेक तो ये हो गई। दूसरी बात कि हैदराबाद की टीम के सामने मेरे को ये समझ ही नहीं आया कि आरसीबी की टीम ने रजत पाटीदार और सौरभ चौहान को एक साथ एक मैच में प्लेइंग इलेवन में क्यों शामिल कर दिया, क्योंकि इनकी टीम में भाई मेरे को लगता है विराट फैफ तो बल्ले के साथ अच्छा कर ही रहे हैं, दिनेश कार्तिक अच्छा कर रहा है, Will Jacks Patidar Saurabh Chauhan में से किसी एक को सपोर्ट करना उनको, अगर इन तीन में से कोई एक सपोर्ट कर दे तो आरसीबी की टीम मैचेस को विन कर लेगा। फिर नीचे आप अनुज रावत को भी खिला रहे हो तो अनुज रावत को ऊपर ही खिला दो ना, और सौरभ चौहान के प्लेस पर आप एक एक्स्ट्रा इंडियन गेंदबाज के साथ जा सकते हैं, जिसके चलते एटलीस्ट आपकी गेंदबाजी तो कंप्लीट हो।
प्लस में अगर इनके मैनेजमेंट को बल्लेबाजी और गेंदबाजी में गहराई चाहिए तो मैं सवाल करूंगा भाई इनके पास टॉम करन नाम का एक खिलाड़ी है। अगर आप लोग फैंटेसी क्रिकेट काफी लंबे समय से खेलते हैं तो आप जानते हैं टॉम करन सिडनी सिक्सर्स के लिए बिग बैश लीग में खेलता है। वहां पे वो सिडनी सिक्सर्स की टीम के लिए बेहतरीन गेंदबाजी भी करता है, बेहतरीन बल्लेबाजी भी करता है, अपनी बल्लेबाजी गेंदबाजी के दम पे टीम को विन भी कराता है। और सिडनी की टीम लगातार बिग बैश लीग में आप सब लोग जानते हैं प्लेऑफ खेल रही है, फाइनल खेल रही है। तो आरसीबी की टीम टॉम करन जैसे अच्छे खिलाड़ी को क्यों नहीं खिला रहा? रीस टोपली को आप बाहर कर दो, टॉम करन को खिला लो। टॉम करन बल्ले और गेंद दोनों के साथ कंट्रीब्यूट कर सकता है और बल्लेबाजी में दोस्तों आपकी टीम में गहराई आएगी, गेंदबाजी में गहराई आएगी। तो उम्मीद करता हूं कि आरसीबी की टीम सही खिलाड़ियों का चयन करेगा तो इसी टीम के साथ, इन्हीं खिलाड़ियों के साथ ipl 2024 में मैचेस को विन कर सकता है। लेकिन मेरे को लगता है इनके मैनेजमेंट बहुत ज्यादा वाहियात है। अगर उन्होंने अपनी गलती को नहीं सुधारा तो ipl 2024 में इनकी टीम के अच्छे परफॉर्मेंस करने के चांस मेरे को काफी कम लग रहे हैं। चलो अब बात करते हैं पिच की। देखो जब आप लोग को ये पता चलेगा कि भाई ये टी ट्वेंटी मैच कोलकाता में है तो आप सबके दिमाग में क्या आएगा कि भाई मैच एक हाई स्कोरिंग होना चाहिए। लेकिन भाई जरूरी नहीं है कि ये टी ट्वेंटी मैच एक हाई स्कोरिंग होगा। अगर मेगा लीग में आप अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं तो आपको एक फैंटेसी टीम बनाना ही पड़ेगा कि ये टी ट्वेंटी मैच लो स्कोरिंग हो सकता है। स्मॉल लीग खेल रहा हूं मैं आपकी बात से एग्री करता हूं कि जो पिच है बल्लेबाज के लिए अच्छा है, हाई स्कोरिंग मैच होना चाहिए और इस वेन्यू पे बल्लेबाज गेंदबाज के कंपेयर में अच्छा परफॉर्म करते हैं। लेकिन ipl 2024 में ये वेन्यू पे खेले गए पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच ध्यान से देखना। 23 अप्रैल 2024 की बात है, कोलकाता टीम ने 208 का टारगेट दिया, हैदराबाद ने 204 मारे। फिर 16 अप्रैल की बात है, कोलकाता ने 223 रन मारे, राजस्थान की टीम ने 224 रन मारे। ये दोनों टी ट्वेंटी मैच रात में थे। लेकिन जब दोपहर में टी ट्वेंटी मैच हुआ भारतीय समय अनुसार दोपहर साढ़े तीन बजे, और ध्यान रखना आज ही टी ट्वेंटी मैच भारतीय समय अनुसार दोपहर साढ़े तीन बजे है, तो इस मैच में जो टीम पहले बल्लेबाजी करी है उसने 20 ओवर में सिर्फ 161 रन मारे। कोलकाता की टीम ने 15 ओवर में इस टारगेट को चेस कर दिया। तो मैं कह रहा था अगर मेगा लीग में आपको अच्छी परफॉर्म करनी है तो आप ये फैंटेसी टीम तो बनाओ कि मैच हाई स्कोरिंग होगा, लेकिन बैकअप के तौर पे कैसा फैंटेसी टीम जरूर बना के चलो कि भाई मैच एक लो स्कोरिंग भी हो सकता है। क्योंकि मान लो अगर ये टी ट्वेंटी मैच एक लो स्कोरिंग हो गया तो फिर मेगा लीग में आपके अच्छी परफॉर्मेंस करने के चांस कम हो जाएंगे। लेकिन बैकअप के तौर पर मेगा लीग में आपने एक ऐसा टीम बना रखा था कि मैच एक लो स्कोरिंग भी हो सकता है, तो फिर मेगा लीग में अच्छी परफॉर्मेंस करने के जो आपके चांस हैं वो बने रहेंगे। ठीक है, अब match low scoring high scoring कैसे हो सकता है सारी बात समझाऊंगा, ध्यान से देखना। ठीक है, तो भाई ये पिछला टी ट्वेंटी मैच था लखनऊ और कोलकाता के बीच। तो कोलकाता टीम के बल्लेबाज शोल्ट से पूछा गया कि भाई पिच के बारे में आप क्या कहेंगे। शोल्ट ने कहा भाई जो पिच है पहली पारी में बल्लेबाजी करना थोड़ा मुश्किल था, पिच थोड़ी स्लो थी, लेकिन जैसे ही जो फ्लड लाइट ऑन हुई उसके बाद बल्लेबाजी करना आसान हो गया और बॉल बल्ले पे काफी अच्छे से आई। इसका मतलब है दूसरी पारी में अंडर लाइट बल्लेबाजी करना आसान है, पहली पारी में जो है वो नेचुरल लाइट होगी तो नेचुरल लाइट में बल्लेबाजी करना मुश्किल हो सकता है। अय्यर की बात करें तो अय्यर ने यह कहा भाई टॉस जीत के हमने पहले गेंदबाजी करनी थी जो हमने किया। उसके बाद अय्यर ने कहा सबसे जरूरी था कि हमारी टीम के जो गेंदबाज हैं वो स्लोअर वंस का काफी ज्यादा यूज करें, अगर हम अपने प्लान को अच्छे से एग्जीक्यूट कर पाए तो हम अच्छा परफॉर्म करेंगे। उन्होंने कहा कि हम अपने प्लान को अच्छे से एग्जीक्यूट कर पाए, प्लान क्या था कि जितनी ज्यादा उसके स्लोअर वन का यूज करना है।
अय्यर का मानना था जो विकेट है वो दिन में हीट के चलते ड्राई हो सकती है। जब विकेट जो है हीट के चलते ड्राई होगी तो सिंपल सी बात है, जब तेज गेंदबाज स्लोअर वन का यूज करेंगे तो बॉल उतने अच्छे से बल्ले पे नहीं आएगा, गेंद को टाइम करना मुश्किल होगा, तो रन स्कोर करना मुश्किल काम हो जाता है। लेकिन आप देखो अय्यर की मैं दाब दूंगा क्योंकि पिछले टी ट्वेंटी मैच में टॉस जीत के पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। अदरवाइज बहुत सारी टीम क्या करती है, टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी करने का फैसला करती है। टीम का मानना है गर्मी काफी ज्यादा है, फील्डिंग कौन करेगा। लेकिन कोलकाता टीम ने जीतने के लिए टी ट्वेंटी मैच खेला और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और इतनी गर्मी में फील्डिंग की और कोलकाता टीम को उनका रिजल्ट मिला। तो इस टी ट्वेंटी मैच में ध्यान रखना, जो टीम पहले बल्लेबाजी करती है उनके सामने जो भी टीम गेंदबाजी करेगी, अगर उनकी टीम के तेज गेंदबाज ने अपनी स्लो गेंदों का यूज किया तो अपनी टीम के बल्लेबाज के रन मारने के चांस कम हो जाएंगे और चेस करने वाली टीम मैच विन करेगी। जो टीम पहले बल्लेबाजी करी है उनके सामने अपोनेंट टीम के गेंदबाज ने ज्यादा पेस का यूज किया तो फिर पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम रन मार सकती है और चेस करने वाली टीम के मैच विन करने के चांस कम हो जाएंगे। अगर भाई आप इस टी ट्वेंटी मैच में मेगा लीग खेल रहे हैं तो मेगा लीग में फैंटेसी टीम कैसे बना सकते हैं? सबसे पहला फैंटेसी टीम बनाओगे कि भाई ये टी ट्वेंटी मैच में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने दो सौ रन मारे और अपने टारगेट को डिफेंड कर लिया। दूसरा टीम बनाओगे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने दो सौ रन मारे लेकिन अपने टारगेट को डिफेंड नहीं कर पाई। तीसरा फैंटेसी टीम बनाओगे कि भाई जो टीम पहले बल्लेबाजी करे कंडीशन का अच्छा यूज नहीं कर पाई, बैटिंग कोलैप्स कर गई और चेस वाली टीम ने टारगेट को आराम से चेस कर दिया। तो ये तीन सिनेरियो बेस्ड फैंटेसी टीम आपको बनानी है, तो इस मैच में निश्चित तौर पर आप फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। अब देखो अगर आपको स्मॉल लीग में अच्छा परफॉर्म करना है ना तो ये बॉक्स में जो स्टैट्स मैंने आपको शेयर किए वो अच्छा फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में आपको मदद करेगा, इवन मेगा लीग में भी करेगा। कैसे? देखो इस वेन्यू पे पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच हुए, तो पिछले तीन टी ट्वेंटी मैचेस को ध्यान से देखें तो हम ये कह सकते हैं कि बल्लेबाजों ने गेंदबाज के कंपेयर में ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिए। पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाजों ने बल्ले के साथ एक हजार एक सौ फैंटेसी पॉइंट दिया, गेंदबाजों ने आठ सौ पचहत्तर फैंटेसी पॉइंट दिए बल्लेबाजों को आउट करके। टोटल डिफरेंस की बात करें तीन टी ट्वेंटी मैच में दो सौ पच्चीस का आ गया, यानी बल्लेबाज गेंदबाज के कंपेयर में ज्यादा फैंटेसी पॉइंट इस वेन्यू पे देते हैं। बात क्लियर हो गई। अब इस वेन्यू के ऊपर हम बात करते हैं औसतन एक टी ट्वेंटी मैच में कितना रन बन सकते हैं, वो है तीन सौ छियासठ। अगर आप इस मैच में ट्रेडिंग करते हैं तो आप लोग दोस्तों यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं कि तीन सौ छियासठ रन तो बनेंगे, लेकिन अगर आपके सामने विकल्प है क्या इस टी ट्वेंटी मैच में तीन सौ छियासठ ज्यादा रन बनेंगे, आप नो कर सकते हैं। बल्लेबाजों की बात करें तो औसतन इस वेन्यू के ऊपर ग्यारह से बारह बल्लेबाज एक टी ट्वेंटी मैच में आउट होते हैं। औसतन एक पारी की बात करें एक सौ तिरासी रन बनते हैं। औसतन एक पारी में बात करें कितने बल्लेबाज आउट होते हैं तो एक पारी में यहाँ पे पांच से छह बल्लेबाज को बल्लेबाजी मिल जाती है। तो आपको समझ आ गया भाई जो टीम पहले बल्लेबाजी करती है अगर उसकी टीम ने दो सौ या दो सौ से ज्यादा रन का टारगेट सेट नहीं किया तो उस टीम के मैच विन करने के चांस काफी कम है, क्योंकि यहाँ पे पहली पारी का जो विनिंग एवरेज स्कोर है पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच में वो दो सौ बारह रन है, ठीक है। तो ये सारी बात आपको यहाँ पे समझ आई। अगर गेंदबाजी की बात करें, बल्लेबाजी की पैराडाइज पिच है तो तेज और स्पिन गेंदबाज दोनों इस वेन्यू पे अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाए। हालांकि पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच में तेज गेंदबाज ने 24 बल्लेबाजों को आउट किया तो स्पिन गेंदबाज ने 11 बल्लेबाजों को आउट किया। आज इस टी ट्वेंटी मैच में कौन से गेंदबाज ज्यादा बल्लेबाजों को आउट करेंगे, वीडियो देखते रहो, सारी बात आपको बताऊंगा। तो एक ये बात और ध्यान रखना कि इस पे 6 अप्रैल 2023 को कोलकाता और आरसीबी की टीम के बीच मैच हुआ था। पिछले साल कोलकाता की टीम ने पहले बल्लेबाजी करके 204 रन मारे थे और आरसीबी की टीम की बल्लेबाजी 17 ओवर में कोलैप्स कर गई थी और इस टी ट्वेंटी मैच में स्पिन गेंदबाज ने जबरदस्त गेंदबाजी करवाई थी। अब मैं आपके साथ वो स्टैट शेयर करूंगा जिनके माध्यम से आपको पता चलेगा इस मैच में कौन से प्लेयरों को टीम में लेना है और कैसे आपको फैंटेसी टीम बनानी है। यानी इन दोनों टीमों के बीच खेले गए पिछले चार टी ट्वेंटी मैचेस में कौन से बल्लेबाज ने रन मारे, कौन से गेंदबाज ने कितने विकेट निकाले, सारी इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करूंगा, ध्यान से वीडियो देखना। तो भाई पिछला टी ट्वेंटी मैच ipl 2024 में आरसीबी और कोलकाता की टीम के बीच हुआ, वो मैच था बेंगलोर में। तो कोलकाता की टीम के सामने बेंगलोर में आरसीबी की टीम ने एक सौ बयासी का टारगेट सेट किया। इस मैच में कोलकाता की टीम ने 16 ओवर में टारगेट को चेस कर दिया। तो वापस अगर इस टी ट्वेंटी मैच में आरसीबी की टीम इतना टारगेट कोलकाता को देगी तो कोलकाता की टीम इस मैच में टारगेट को चेस कर सकती है। तो आप देखना इस टी ट्वेंटी मैच में विराट ने बल्ले के साथ तिरासी रन मारे, कैमरून ग्रीन का तैंतीस था और फिर रजत पाटीदार चलानी, अनुज रावत चलानी, नीचे दिनेश कार्तिक ने आठ बॉल में बीस रन मारे। दिनेश कार्तिक को बहुत सारे लोगों ने फैंटेसी टीम में ले रखा है, लेकिन ध्यान रखना आठ बॉल में बीस रन मारे, तीन छक्के थे। गेंदबाजी की बात करें, कोलकाता टीम के तेज गेंदबाज हर्षित राणा, जिसको काफी कम लोग टीम में ले रहे हैं, दो बल्लेबाजों को आउट किया, रसल ने दो बल्लेबाजों को आउट किया, सुनील ने एक को आउट किया। और ध्यान रखना रसल जो है ये जब भी आरसीबी की टीम के सामने खेलता है, मैंने देखा मैक्सिमम मैचेस में पूरे चार ओवर गेंदबाजी कराता है। यहां भी चार ओवर में उनतीस रन देके दो बल्लेबाजों को आउट किया। कोलकाता ने चेस किया, शॉर्ट ने रन मारे, सुनील ने रन मारे, लेकिन इस टी ट्वेंटी मैच में कुछ हटके आपको देखने को मिला। टीम ने फ्रैंकी को बैटिंग में प्रमोशन दिया था और आपको जान के हैरानी होगी कि इस टी ट्वेंटी मैच में रघुवंशी भी खेला था, लेकिन मैं नहीं जानता भाई क्यों इस टी ट्वेंटी मैच में कोलकाता की टीम ने फ्रैंकी को प्रमोशन दिया। उसके बाद अय्यर आया चार पे थर्टी नाइन रन मारे, रिंकू के पांच। गेंदबाजी की बात करें आरसीबी के यश दयाल ने एक बल्लेबाज को आउट किया, मयंक डागर ने एक बल्लेबाज को आउट किया, लेकिन विजय कुमार ने बेहतर गेंदबाजी करवाई थी कोलकाता के सामने। चार ओवर में तेईस रन देकर एक बल्लेबाज को आउट किया। अगर इस टी ट्वेंटी मैच में आरसीबी की टीम पहले गेंदबाजी करती है और विजय कुमार इस टी ट्वेंटी मैच में पार्टिसिपेट कर रहा है तो ये आपका वो गेंदबाज होगा जिसको कम लोग तो टीम में ले रहे हैं, लेकिन अपनी परफॉर्मेंस आपको चौंका सकता है। अब आप देखना इन दोनों टीमों के बीच जो पिछला टी ट्वेंटी मैच हुआ, कोलकाता ने बल्लेबाजी करी, दो सौ रन मारे। फिर अगर आप आरसीबी की टीम की बात करते हैं, चेस करके एक सौ उन्यासी रन मारे। अब अगले तीन टी ट्वेंटी मैचेस तो मैं देखता हूं, मैंने एक कॉमन फैक्ट, एक कॉमन पैटर्न को नोट डाउन किया। क्या नोट डाउन करा कि भाई कोलकाता टीम बल्लेबाजी कर रही है, कोलकाता टीम रन मार रही है, लेकिन कोलकाता टीम रन क्यों मार रही है? क्योंकि आरसीबी की टीम ने कोलकाता की टीम के सामने ऐसे गेंदबाजों को ज्यादा नहीं खिलाया जो लगातार एक सौ चालीस के प्लस से गेंदबाजी करे और वेल डायरेक्टेड बाउंसर जो है कोलकाता की टीम के सामने मार पाए। आप देख लो इस टी ट्वेंटी मैच में ऐसा कोई गेंदबाज आपको नजर नहीं आएगा जो एक सौ चालीस से ज्यादा की गति से गेंदबाजी करे और वेल डायरेक्टेड बाउंसर आरसीबी की टीम के सामने मार पाए। यही रीजन है वेंकी ने रन मारा, नीतीश ने रन मारा और इनकी टीम ने बड़ा टारगेट सेट कर दिया। जब आरसीबी की टीम टारगेट चेस करने आती है, ठीक है, तो आरसीबी की टीम को स्टार्ट तो अच्छा मिलता है। मान लो विराट फैफ टीम को स्टार्ट तो अच्छा करते हैं, लेकिन उसके बाद कोलकाता टीम के स्पिन गेंदबाज वरुण हो गया, सुयश हो गया, सुनील हो गया, ये सब अच्छी गेंदबाजी करते हैं और इनके अच्छी गेंदबाजी करने के चलते आरसीबी की टीम की बैटिंग एकदम कोलैप्स करती है। तो मेरा माइंड बिल्कुल क्लियर है भाई, आज इस टी ट्वेंटी मैच में मेगा लीग में मेरे को अच्छा परफॉर्म करना है, तो मैं फैंटेसी टीम बनाऊंगा कि भाई कोलकाता टीम बल्लेबाजी करती है, कोलकाता टीम बड़ा टारगेट सेट करती है, बड़ा टारगेट सेट कर पाई क्योंकि आरसीबी की टीम के जो तेज गेंदबाज है वो अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाए। अच्छी गेंदबाजी से मतलब क्या है, वेल डायरेक्टेड बाउंसर नहीं डाल पाए, पेस उनके पास था नहीं, यानी कोलकाता टीम के बल्लेबाज ने रन मारे, आरसीबी की टीम के तेज गेंदबाज फ्लॉप हो जाते हैं। फिर आरसीबी की टीम टारगेट चेस करती है, आरसीबी की टीम को स्टार्ट तो अच्छा मिलता है, लेकिन फिर कोलकाता टीम के स्पिन गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करके आरसीबी की टीम की बैटिंग को कोलैप्स करते हैं और इस तरह कोलकाता की टीम टी ट्वेंटी मैच को विन करती है। तो मैं मेगा लीग का फैंटेसी टीम बड़े आराम से बना सकता हूं। फिर मैं एक मेगा लीग का फैंटेसी टीम बनाऊंगा कि भाई कोलकाता टीम के बल्लेबाज ने अच्छा करा, आरसीबी के गेंदबाज अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन अब आरसीबी की टीम के बल्लेबाज नहीं चले और कोलकाता टीम के तेज और स्पिन सब गेंदबाज ने अच्छा परफॉर्म कर दिया, क्योंकि ऐसे टी ट्वेंटी मैच में इन दोनों ही टीमों के बीच हुए। देखो कोलकाता टीम ने दो सौ चार रन मारे थे, अब इसके जवाब में आरसीबी की टीम सिर्फ एक सौ तेईस रन मार पाई, ठीक है। तो हुआ क्या था, इस टी ट्वेंटी मैच में रिंकू ने छियालीस रन मारे थे, गुरबाज ने सत्तावन मारे थे और शार्दुल ने अड़सठ रन मारे थे, ठीक है। तो इस टी ट्वेंटी मैच में तेज गेंदबाजों की बात करें तो सिराज ने एक, विली ने दो बल्लेबाजों का आउट किया और फिर करण शर्मा ने दो गेंद दो बल्लेबाजों का आउट किया। तो इस तरह से इनकी टीम ने दो सौ चार रन मार दिए। बेंगलुरु की बात करते हैं, इनकी टीम में विराट फैफ को अच्छा स्टार्ट मिला, अच्छे स्टार्ट को बड़ी पार में कन्वर्ट नहीं किया। वापस से स्पिन गेंदबाजों को देखना, सुनील नारायण दो बल्लेबाजों को आउट किया आरसीबी के, वरुण चक्रवर्ती चार बल्लेबाजों को आउट किया, श्रेयस ने तीन बल्लेबाजों को आउट किया। तो जो फॉर्मूला मैंने मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म करने का आपको बताया है, अगर आप उस फॉर्मूले का यूज करेंगे तो मेरे को बताइए क्या इस टी ट्वेंटी मैच में आप मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे? बिल्कुल कर पाएंगे, और मैं भी इन्हीं फॉर्मूले का यूज करके आज इस मैच में मेगा लीग का टीम बनाऊंगा। आप देखो जब कोलकाता की टीम ने बल्लेबाजी करी एक सौ अट्ठाईस रन मारे, ठीक है, सिर्फ एक सौ अट्ठाईस पे आउट हो गई। तो गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इनकी टीम के तेज गेंदबाज आकाशदीप ने टीम के तीन बल्लेबाजों को आउट किया था, यानी इनकी टीम के गेंदबाज चले। और देखो आप फैंटेसी टीम बनाओगे ना तो मेरे को ऐसा लगता है कि आरसीबी की टीम को अगर इस टी ट्वेंटी मैच को विन करना है तो वो एक ही तरीके से विन कर सकती है कि आरसीबी की टीम इस टी ट्वेंटी मैच में बेहतरीन गेंदबाजी करके कोलकाता की टीम को कम टारगेट पे रोक दे और उसके बाद आरसीबी की टीम टारगेट को चेस कर ले। हालांकि आरसीबी की टीम अगर इस मैच में कोलकाता की टीम को कम टारगेट पे रोक भी देना, उसके बाद टारगेट को चेस करना इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि जब इनकी टीम ने कोलकाता को कम टारगेट पे रोका था तो जब टारगेट चेस किया उन्नीस और बल्लेबाजी करनी पड़ गई थी, क्योंकि अपोनेंट टीम में टीम सऊदी उमेश ने अच्छी गेंदबाजी की और स्पिन गेंदबाज ने एज एक्सपेक्टेड इकोनॉमिकल गेंदबाजी करवाई थी। तो उम्मीद करता हूं भाई आपको समझ आ गया कि इस वाले टी ट्वेंटी मैच में अगर मेरे को मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म करना है, टीम बनाई कोलकाता मैच विन कर रही है, हाई स्कोरिंग मैच है, टीम बनाई कोलकाता की बैटिंग कोलैप्स कर गई तो आरसीबी की टीम मैच विन कर रही है। और मैंने आपको बता दिया आरसीबी की टीम के बल्लेबाज चले, कोलकाता टीम के स्पिन नहीं चले, आरसीबी की टीम के अगर आप मान लो बल्लेबाज चले, ठीक है, तो कोलकाता के स्पिन नहीं चले, तो इन सब पॉइंट को कंबाइन करके आप फैंटेसी टीम मेगा लीग में बना सकते हैं और उसी मेगा लीग टीम के साथ आज इस मैच में अच्छा परफॉर्म आप कर पाएंगे और मैं भी अच्छा परफॉर्म करने वाला हूं।
अब हम बात करेंगे फैंटेसी टीम में कौन से खिलाड़ी को कप्तान बनाए, स्मॉल लीग की टीम में कौन से खिलाड़ियों को लेना है। सबसे पहले फिल शॉर्ट की बात करेंगे तो देखो फिल शॉर्ट जो है कोलकाता का बल्लेबाज है, इस सन पे काफी खेला है, प्रैक्टिस मैचेस वगैरह के लिए, तो इस सन पे परफॉर्मेंस अच्छी रही है। तो इस टी ट्वेंटी मैच में स्मॉल लीग की टीम में सलाह नहीं दूंगा कि शॉर्ट के ऊपर आप जाके रिस्क लो। हालांकि अपोनेंट टीम के तेज गेंदबाज टोपली ने तीन बार शॉर्ट को सोलह बॉल में आउट किया। तो अगर आप इस टी ट्वेंटी मैच में मेगा लीग खेलते हो, मेगा लीग में रीस टोपली को फैंटेसी टीम में कप्तान बना रखा है, तो आप मेगा लीग की फैंटेसी टीम में शॉर्ट को ड्रॉप कर सकते हो। लेकिन स्मॉल लीग खेलते हुए आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा कि इस मैच में फिल शॉर्ट को ड्रॉप कर दो, क्योंकि आपके सारे अपोनेंट इस टी ट्वेंटी मैच में फिल शॉर्ट को अपनी फैंटेसी टीम में लेके आएंगे, लेकिन आप मेगा लीग में ड्रॉप कर सकते हैं, रीजन मैंने आपको बता दिया। सुनील की बात करें, आप इनको फैंटेसी टीम में ड्रॉप मत करना। मेगा लीग की बात करो चाहे स्मॉल लीग की बात करो, क्योंकि सुनील इस समय बल्ले गेंद दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है। यार आप मेरे को बताओ ना, आपको ऐसा खिलाड़ी कहां मिलेगा जो कंफर्म आपको चार ओवर गेंदबाजी करके दे, जो कंफर्म आपको ओपन बल्लेबाजी करके दे रहा है। तो इस वजह से सुनील परफॉर्म करे ना करे, ये तो स्मॉल लीग की टीम में आपने लेना है और स्मॉल लीग की टीम में आपका कप्तान वाइस कप्तान बनेगा। अगर आप मेगा लीग में सुनील नारायण को ट्राई करते हैं तो कब ट्राई करना है अपने मेगा लीग में, आप मेरी बात को ध्यान से सुनना। अगर आपने एक ऐसा फैंटेसी टीम बनाया कि इस टी ट्वेंटी मैच में कोलकाता की टीम ज्यादा बड़ा टारगेट सेट नहीं कर पाएगी और आरसीबी की टीम आज इस मैच को विन करेगी, तो आप सुनील को अपनी फैंटेसी टीम में ड्रॉप कर सकते हैं मेगा लीग में। तो ध्यान रखना, मैं आपको साइड बाय साइड बता रहा हूं कि स्मॉल लीग की टीम में लेना है और मेगा लीग में ड्रॉप करना है तो कैसे करना है, ताकि आप लोग इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर पाओ। और वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो पर लाइक जरूर कर देना। नंबर तीन पर आ जाएगा रघुवंशी। पिछली बार आरसीबी की टीम के सामने बल्लेबाजी करने भेजा नहीं था कोलकाता की टीम ने, और मेरे को नहीं पता कि आज इस मैच में क्या टीम तीन पे बल्लेबाजी करने भेजेगी या टीम में नहीं भेजेगी। तो इस वजह से फिलहाल टॉस से पहले अपनी स्मॉल लीग की टीम में मैं रघुवंशी को नहीं ले रहा हूं। लेकिन अगर आपको अपनी फैंटेसी टीम में ऐसा प्लेयर चाहिए जिसको कम लोग ले लेकिन परफॉर्मेंस करने के चांस ज्यादा अगर बल्लेबाजी मिलती है तो आप रघुवंशी के साथ जा सकते हैं। अय्यर की बात करिए, टीम के कप्तान है, ठीक है, टीम का कप्तान है तो भाई बल्लेबाजी करने नंबर चार पे आएगा। बाकी सब बल्लेबाजों के कंपेयर में अय्यर को बल्लेबाजी मिलने के चांस काफी ज्यादा है। अय्यर को कौन तंग कर सकता है? अय्यर को वो गेंदबाज तंग कर सकते हैं जो अय्यर के सामने तेज तरार गेंदबाजी करे और अय्यर को वेल डायरेक्टेड बाउंसर डाल पाए, ठीक है। तो अपोनेंट टीम में मोहम्मद सिराज ही ऐसा गेंदबाज लग रहा है टॉस से पहले जो इस तरह की गेंदबाजी कर सकता है, और सिराज ने तैंतीस बॉल में उनतालीस रन देके अय्यर को दोबारा आउट किया है। बाकी गेंदबाजों के सामने मे भी अय्यर थोड़ी अच्छी बल्लेबाजी कर ले और दोस्तों तीस पैंतीस रन की कॉन्ट्रीब्यूशन आपको चाहिए तो आप अय्यर के साथ जा सकते हैं। रसल की बात करें तो मैंने आपको कहा था भाई आरसीबी की टीम के सामने जब भी टी ट्वेंटी मैचेस होते हैं तो मैक्सिमम चांस है कि रसल पूरे चार ओवर गेंदबाजी करता है। पिछला मैच रसल ने चार ओवर गेंदबाजी कराई, उससे पहले अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे रसल ने चेस में चार ओवर गेंदबाजी की, उनतीस रन देके दो बल्लेबाजों का आउट किया। फिर से अगर आप बात करते हैं तो इस वाले टी ट्वेंटी मैच में रसल ने गेंदबाजी नहीं कराई, तो ये एक ऐसा टी ट्वेंटी मैच था जब रसल ने गेंदबाजी नहीं कराई, स्पिन गेंदबाज चले थे, ठीक है। फिर उससे पहले अगर आप बात करोगे तो इस मैच में रसल ने दो बार गेंदबाजी करवाई है। तो एक चीज क्लियर हुई कि भाई रसल है ना वो गेंदबाजी जब कराता है जब इनकी टीम के स्पिन गेंदबाज नहीं चल रहे, जब कोलकाता टीम के स्पिन गेंदबाज चल रहे हैं तो रसल के गेंदबाजी करने के चांस कम है। तो एक बात यहाँ पे और क्लियर हुई, अगर मैंने फैंटेसी टीम में कोलकाता टीम के स्पिन गेंदबाजों को ले रखा और मेरी एक्सपेक्टेशन है कि इस टी ट्वेंटी मैच में कोलकाता टीम के स्पिन गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करके आरसीबी की टीम के बल्लेबाजों को आउट कर देंगे। तो इसका मतलब है रसल गेंदबाजी में ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर पाएगा। तो अगर आप इस टी ट्वेंटी मैच में फैंटेसी टीम बना रहे हैं कोलकाता के स्पिन गेंदबाजों को ध्यान में रख के, तो अपनी फैंटेसी टीम में रसल को टीम में ले सकते हैं बल्लेबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से, और उनको फैंटेसी टीम में लेकर कप्तान वाइस कप्तान ना बनाए तो आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। रिंकू बल्लेबाजी काफी नीचे करा और रिंकू को बल्लेबाजी तभी मिलेगी जब आरसीबी की टीम के सामने कोलकाता की बैटिंग कोलैप्स करेगी, अदरवाइज बल्लेबाजी मिलने के चांस काफी कम है। अब भाई आप देखो जो बल्लेबाज है कोलकाता की उसमें कितनी गहराई है, खत्म नहीं हो रहा। रिंकू आ गया, फेंकी आ गया, और इन सब बल्लेबाज को आउट करने का एक ही तरीका, तेज तरह गेंदबाज को खिलाओ जो अच्छे पेस और बाउंस के साथ इनको बाउंसर डाले। तो इस टी ट्वेंटी मैच में मैं कहूंगा लुकी फर्गुसन को आरसीबी की टीम को खिलाना चाहिए, ठीक है। अगर बाहर करना है तो भैया रीसे टोपली को ही बाहर करना, और रीसे टोपली के प्लेस पे आप टॉम करन को खिला सकते हैं, क्योंकि ये वो टी ट्वेंटी मैच है जहां पे आरसीबी की टीम के तेज गेंदबाज लुकी फर्गुसन की अच्छी गेंदबाजी करने के चांस मेरे को लग रहे हैं। रमनदीप सिंह तक बल्लेबाजी इनकी टीम के पास, ठीक है। ये इनकी टीम का गेंदबाजी का कुछ लेखा जोखा जो कि आरसीबी की टीम का है। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि टीम के कप्तान फैफ ने कब कैसे अपनी टीम के कौन से गेंदबाज को ज्यादा गेंदबाजी कराई है। फिलहाल यहां से क्लियर तो यही हो रहा है कि यश दयाल वो गेंदबाज है जो पावर प्ले में ज्यादा गेंदबाजी करवाएगा। अगर आप सात से ग्यारह की बात करें तो व्यासक गेंदबाजी कर सकते हैं, फिर जो गेंदबाज है वो एक एक ओवर गेंदबाजी करेंगे जो भी तेज गेंदबाज है। बारह से सोलह का टीम के कोई स्पिन गेंदबाज वो गेंदबाजी कर लेंगे। सत्रह से बीस की बात करें कोई कंफर्म ही नहीं है कौन इनकी टीम का वो गेंदबाज है जो सत्रह से बीस में गेंदबाजी करता है। ऋषि टोपली को चार ओवर, यश दयाल को तीन ओवर, व्यासक को एक ओवर गेंदबाजी मिली है। तो सत्रह से बीस में तो आरसीबी की टीम का कंफर्म ही नहीं है कि कौन गेंदबाजी करवाएगा। मिचेल स्टार्क की बात करें, पिछला टी ट्वेंटी मैच जब दिन में इस वेन्यू पे खेला था तो तीन बल्लेबाजों को आउट करके गए थे और दिन में मेरे को लग रहा है अच्छा परफॉर्म गेंदबाजी में कर सकते हैं कंपेयर में रात के। अगर पहली पारी में कोलकाता गेंदबाजी करते मिचेल स्टार्क के साथ आप जा सकते हो, इस वेन्यू पे तीन मैच में तीन विकेट है। वरुण चक्रवर्ती की बात करें, दस टी ट्वेंटी मैच में चौदह बल्लेबाजों को आउट कर चुका है और आपने देखा है आरसीबी की टीम के सामने वरुण की गेंदबाजी अच्छी रही है। तो ये वरुण आपका दूसरा गेंदबाज जिसको कम लोग लेंगे, लेकिन आप अपनी फैंटेसी टीम में ले सकते हैं। हर्षित राणा अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं कोलकाता की टीम की ओर से। देखो आज इस टी ट्वेंटी मैच में अगर आप कोलकाता टीम के आ, नंबर तीन और चार वाले बल्लेबाज को टीम में नहीं लेते, जैसे अय्यर को टीम में नहीं लिया या रघुवंशी को टीम में नहीं लिया, तो फिर आप हर्षित राणा को टीम में प्रेफरेंस दे सकते हैं। अगर आप ऊपर वाले खिलाड़ियों को टीम में लेंगे तो हर्षित राणा को टीम अवॉइड कर सकते हैं। वैभव को शायद से टी ट्वेंटी मैच में खेलने का मौका ना मिले, क्योंकि आरसीबी की टीम के सामने पिछली बार आपने देखा होगा टीम ने अनुकूल रॉय को खिलाया था, क्योंकि उनकी टीम के सामने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करते हैं, ये कोलकाता टीम जानती है। अनुकूल रॉय ने दो ओवर गेंदबाजी की, आरसीबी की टीम के बल्लेबाज को खामोश रखा था। तो इस टी ट्वेंटी मैच में अनुकूल या सुयश को मेरे को लगता है गेंदबाजी में टीम इस्तेमाल कर सकती है कंपेयर में वैभव अरोरा के। अब विराट की बात करेंगे, विराट की फॉर्म रिसेंट टाइम में अच्छी है। कोलकाता के गेंदबाजों के सामने बात करें तो ऐसा नहीं कि कोलकाता के गेंदबाजों ने विराट को आउट किया, यानी आउट करने की फ्रीक्वेंसी कोलकाता के गेंदबाजों की आरसीबी की टीम के बल्लेबाज विराट को कम है, लेकिन विराट ने बल्लेबाजी थोड़ी धीमी की है कोलकाता के सामने।
इस मैच में पिछले साल एकमात्र टी ट्वेंटी मैच में इक्कीस रन मारा था। हालांकि इस बार मैं विराट को फैंटेसी टीम में ड्रॉप स्मॉल लीग में नहीं कर रहा हूं। अगर फैफ की बात की जाए तो आपने देखा है जब भी कोलकाता और आरसीबी की टीम के बीच मैच हुआ, मैक्सिमम मैचेस में दोनों बल्लेबाज ने टीम को अच्छा स्टार्ट दिलाया, तो स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम में टीम में ड्रॉप करने का रिस्क नहीं बनता इन दोनों को, ठीक है। मेगा लीग खेल रहे हो तो अगर आप फैंटेसी टीम में ड्रॉप करते हो तो फिर भाई पावर प्ले में मिचेल स्टार्क ही गेंदबाजी करेगा, तो फिर मिचेल स्टार्क को आपको टीम में रखना पड़ेगा। अगर आप इस टी ट्वेंटी मैच में मिचेल स्टार्क को टीम में लेकर कप्तान करते हैं तो फिर आप इन दोनों को टीम में ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, अदरवाइज मत लेना, ठीक है। Will Jacks की बात करें, आज इस मैच में आपको टीम में लेना है, पचास परसेंट लोग ले रहे हैं लेकिन आपको टीम में लेना है। क्यों लेना है? क्योंकि Will Jacks पिछले टी ट्वेंटी मैच में रनआउट हो गया था और मेरे को इसके अंदर ना बहुत पोटेंशियल लगता है। बल्लेबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, स्पिन और तेज दोनों गेंदबाजों के सामने अच्छा खेल सकता है, तो Will Jacks को इसकी बैटिंग के चलते मैं इस मैच में टीम में लूंगा। पाटीदार फिलहाल मैं ले नहीं रहा हूं टीम में, सौरभ चौहान मैं टीम में ले नहीं रहा हूं। दिनेश कार्तिक की बात करें, बहुत सारे लोगों ने दिनेश कार्तिक को फैंटेसी टीम में रखा है, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, दिनेश कार्तिक को आप आज इस मैच में टीम में ड्रॉप कर सकते हो। क्यों ड्रॉप कर सकते हो? क्योंकि मैच है कोलकाता की टीम के साथ। कोलकाता की टीम अच्छे से जानती है जब दिनेश कार्तिक बल्लेबाजी करेगा, अगर हम अपनी टीम से स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी करा दें और स्पिन गेंदबाजी में लेग स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी करा दें तो दिनेश कार्तिक की परफॉर्मेंस करने के चांस कम हो जाएंगे। दिनेश कार्तिक के लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने स्टैट्स आप देख लो। अगर आप दिनेश कार्तिक के पिछले चार टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाजी देखते हो कोलकाता की टीम के सामने, तो दिनेश कार्तिक को ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हुए आपने पाया नहीं होगा। देखो बीस रन पच्चीस रन इन्होंने मारे हैं नौ दस बॉल के अंदर कोलकाता की टीम के सामने। मैं इस बात से एग्री करता हूं। अगर आपको अपनी फैंटेसी टीम में ऐसा ही प्लेयर चाहिए जो इस टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाजी करके बीस पच्चीस रन मार दे तो आप दिनेश कार्तिक के साथ जा सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई एक ऐसा गेंदबाज आज इस टी ट्वेंटी मैच में नजर आ रहा है जो आपको लगता है कम से कम दो बल्लेबाजों को आउट कर देगा, तो मैं कहूंगा दिनेश कार्तिक के ऊपर आप उस खिलाड़ी को प्रीफरेंस दे सकते हो। महिपाल लोमरोर स्मॉल लीग में कोई काम नहीं है मेरी फैंटेसी टीम में, अनुज रावत स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम में कोई काम नहीं है। ये बॉलिंग चार्ट आपके सामने कोलकाता की टीम का, ठीक है। तो टीम कैसे गेंदबाजी कर रही है, मिचेल स्टार्क पावर प्ले में गेंदबाजी करता है, वैभव खेल रहा है, वैभव पावर प्ले में गेंदबाजी करता है, लेकिन वैभव अगर इस टी ट्वेंटी मैच में नहीं खेलेगा, हर्षित राणा गेंदबाजी करेगा, फिर टीम वरुण चक्रवर्ती, सुनील नारायण इनको एक एक और पावर प्ले में गेंदबाजी करवा सकते हैं, ठीक है। और फिर अनुकूल रॉय है, अनुकूल रॉय भी गेंदबाजी करेगा। ध्यान रखना अनुकूल रॉय अगर इस टी ट्वेंटी मैच में खेलता है तो सात से ग्यारह में ज्यादा गेंदबाजी करेगा, ग्यारह ओवर के बाद अनुकूल रॉय के गेंदबाजी करने के चांस कम हो जाते हैं। अगर आप बात करोगे भाई सत्रह से बीस ओवर में कौन गेंदबाजी इनकी टीम में कराता है, तो इनकी टीम में मिचेल स्टार्क और हर्षित राणा ये गेंदबाज जो गेंदबाजी कराएंगे। अगर ये दोनों गेंदबाज ठीक गेंदबाजी करा रहे कंटिन्यू करेंगे, अगर किसी गेंदबाज की पिटाई हो जाती है तो फिर आंद्रे रसल को सत्रह से बीस में यूज कर सकती है। विजय कुमार की बात करूं, आपको बता दिया एक ऐसा प्लेयर जिसको कम लोग टीम में ले रहे हैं, लेकिन आरसीबी की टीम पहले गेंदबाजी करती है तो टीम में ले सकते हैं। पिछली बार कोलकाता टीम के सामने हाई स्कोरिंग मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी, ठीक है।
अगर आरसीबी की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करती है तो रिसे टोपली के साथ जा सकते हैं, दूसरी पारी में आप अवॉइड करके चलेंगे। लुकी फर्गुसन, इसको आप टीम में ले सकते हो। क्यों टीम में ले सकते हो? क्योंकि लुकी फर्गुसन के पास स्पेस भी और अच्छे खासे बाउंसर भी ये डाल सकते हैं, ठीक है। तो आप लुकी फर्गुसन को पहली पारी में गेंदबाजी करें तो अपनी फैंटेसी टीम में जरूर लेकर चलना। तो मैं कुछ गेंदबाजों के नाम बता रहा हूं जिनको कम लोग टीम में लेके जा रहे हैं, लेकिन ये सब गेंदबाज अच्छी परफॉर्मेंस आप सबको चुका सकते हैं, ठीक है। अब चलो बात करेंगे अपने फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। उससे पहले भाई एक बात मैं क्लियर आपको कर दूं कि इस वीडियो के अंदर हर एक प्लेयर के बारे में इन डिटेल मैंने आपको समझा दिया, कौन सा प्लेयर कब कैसे परफॉर्म करेगा। मैंने जैसा वीडियो के स्टार्ट में कहा था पांच मेगा लीग की टीम आपको दूंगा, तो पांच सिनेरियो मैंने आपको बता दिए जिनके चलते आप इस टी ट्वेंटी मैच में मेगा लीग टीम बनाएंगे और मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म करेंगे। इवन मैंने आपको यहां तक बता दिया कि मेगा लीग की टीम में आपने अपनी फैंटेसी टीम में कौन कौन से खिलाड़ियों को लेना है। जैसे मैंने क्या कहा, मेगा लीग की टीम में अगर आप आरसीबी की टीम को मैच विन करा रहे हैं तो आरसीबी की टीम के बल्लेबाजों ने अच्छा करा, कोलकाता टीम के स्पिन गेंदबाज नहीं चले। कोलकाता टीम को मैच विन करा रहे हैं, कोलकाता के स्पिन गेंदबाज ने अच्छा करा, आरसीबी की टीम के बल्लेबाज नहीं चले, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट है जिनका ध्यान में रख के मेगा लीग में टीम बनाएंगे तो इस टी ट्वेंटी मैच में निश्चित तौर पर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। कोलकाता टीम की बल्लेबाजी चली, आरसीबी के तेज गेंदबाज नहीं चले, आरसीबी की टीम के तेज गेंदबाज चले, कोलकाता के बल्लेबाज नहीं चले। तो ये भी कुछ पॉइंट है जिनको ध्यान में रख के आप फैंटेसी टीम बना सकते हैं। और अगर आपको इन डिटेल जानना है तो भाई अगर आप वीडियो को स्टार्ट से देखते हुए नहीं आए तो स्टार्टिंग में जाइए, वीडियो को कंटिन्यू देखते हुए आइए, आपको सारी बात समझ आएगी। तो चलो फाइनल टीम की बात करते हैं। तो देखो फिलहाल फैंटेसी टीम में शॉर्ट मेरे पास है, दूसरे कीपर की चॉइस मेरे पास डीके की थी, लेकिन मैंने डीके के प्लेस पे ऐसे गेंदबाज को फैंटेसी टीम में जगह दी जो मेरे को लगता है कि टी ट्वेंटी मैच में गेंदबाजी करके दो बल्लेबाजों को आउट कर सकता है। अगर आपको लगता है कि भाई इस मैच में कोई ऐसा गेंदबाज नहीं जो दो बल्लेबाजों को आउट कर सकता है तो फिर डीके को आप रेफरेंस दे सकते हैं। विराट और फैफ के नाम पे कोई डाउट आपको होना नहीं चाहिए। यहाँ पे मैं रघुवंशी और श्रेयस अय्यर को टीम में लेना चाहता था, लेकिन पिछले टी ट्वेंटी मैच में इनकी टीम के सामने गंभीर ने वेंकी को नंबर तीन पे बल्लेबाजी करवा दी थी, तो फिर मेरे मन में अब डाउट क्लियर हो गया क्या रघुवंशी या अय्यर ऊपर बल्लेबाजी करेंगे या वेंकी ऊपर बल्लेबाजी करेगा। तो इसी वजह से यहाँ पे मैं किसी एक बल्लेबाज को टीम में लेने का डिसीजन नहीं बना पाया। अगर इस टी ट्वेंटी मैच में कोलकाता पहले बल्लेबाजी करती है तो फिर एक बार भी आप अय्यर और रघुवंशी के बारे में सोच सकते हैं। अगर कोलकाता टीम चेस करेगी तो मैं आपको सलाह दूंगा इस स्मॉल लीग की टीम में आप इन खिलाड़ियों से दूरी बना सकते हैं। सुनील नारायण, आंद्रे रसल और Will Jacks, इनके नाम पे कोई डाउट आपको होना नहीं चाहिए। गेंदबाजी में मिचेल स्टार्क है, वरुण चक्रवर्ती है, लुकी फर्गुसन है, रिसे टोपली है और हर्षित राणा, ठीक है। तो ये पांच गेंदबाज आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आएंगे। टॉस से पहले कप्तान सुनील नारायण है, वाइस कप्तान मेरा विराट कोहली है। टॉस के बाद मेरी फैंटेसी टीम में भाई कोई भी चेंज होगा, क्योंकि आप जानते हो कंडीशन को देखने के बाद हम अपनी फैंटेसी टीम को फाइनल करेंगे। आपको पता है पहली पारी में इस में बल्लेबाजी करना दूसरी पारी के कंपेयर में थोड़ा मुश्किल काम है। तो टॉस के बाद कौन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है, कौन सी टीम बॉलिंग कर रही है, उन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखने के बाद अगर मेरे को लगता है जो फाइनल टीम मैंने आपको शेयर की इस टीम में चेंजेस करने चाहिए तो मैं जरूर चेंजेस करूंगा और टॉस के बाद सारी अपडेट अपने telegram channel में आपको शेयर कर दूंगा। अगर आपने अभी तक मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया भाई ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको डाल दूंगा।
क्योंकि आज इस टी ट्वेंटी मैच में डिट्टो जो सेम टीम के साथ मैं मेगा लीग खेलूंगा, डिट्टो सेम टीम के साथ जो मैं स्मॉल लीग खेलूंगा, वो डिट्टो सारी सेम टीम telegram channel में आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ज्वाइन जरूर करना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल भाई बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आप सबको वीडियो पसंद आई, तो सबने वीडियो पे लाइक किया होगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो भाई आप सबके साथ वापस एक बार फिर मुलाकात होगी आज एक नए वीडियो के साथ, क्योंकि आप जानते हो शाम में शाम के समय एक और बेहतरीन टी ट्वेंटी मैच है और उस टी ट्वेंटी मैच में भी हम लोगों को फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना है। तो थोड़ी देर में उसी टी ट्वेंटी मैच की वीडियो मैं आपको शेयर कर दूंगा। अगर आपने उस टी ट्वेंटी मैच की वीडियो नहीं देखी है मेरी, तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके आप उस वीडियो को भी जरूर देख लेना।